वेलियंट और्गेनिक यहां पे थोड़ा सा बुलिश पैटन बना हुआ है डेली बेसिस पे कलका और आज का अगर कॉंबिनेशन होता है तो एक सप्लाई की पैटन बनी हुई है लेकिन लॉंग तर्म बेसिस पे देखा जाएगा तो एक अच्छा खासा एक बॉटम अगर आज होती है तो अगर आप अगर आप अल्डरी बेसिस पैटन स्ट्रॉंग है डेली बेसिस पैटन में थोड़ा सा रहा है तो अगर आज रिकावरी होती है तो अगर आप अल्डरी पोजिशन में हो तो आप इसको होल्ड कर सकते है विद्ट स्टॉपलस बिलो 750 जहां पर एक गैप बना हुआ था तो वह गैप एक प्रोटेक्टिव स्टॉपलस के तोर पर आप यूज कर सकते हो 758 का गैप का हायर स आप इसको पोजिशनली फोल्ड कर सकते है विद्ट कर आप इसको पोजिशनली फोल्ड कर सकते हैं